पविली के उस्थरप्र प्रधानमंत्री मोधी जी ने डीजल और पेट्टोल पर एकसाइज की ड्यूढ़ी को भारी कठोती करवा दी और प्रदेश और सरकार ने सयोग करते वे साथ ने कहा कि डीजल और पेट्टोल पर 12 बारा रुपे हम लोग कटोती करेंगे और भायों बेनों आज आपने देखा होगा कितनी राहत मिली है डीजलर पेट्रोल के दाम घटाने से क्या राहत मिली है बाद इसना पार्टी ये सोस्ती है कि कुछ पैसे कम कर दें तो जनता उनके साथ खड़ी हो जाएगी समाजबादियों का मानना है कि अगर ये डीजल पेट्रोल जीरो भी कर देंगे तब भी उत्तवदेश की जनता इन्हें सफाया करकरके इनकी गिंती हो सकता है नजाने कहा पहुचा देगा मुझा और चुनाव जैसे करीब आया चुनाव जैसे हाले पेट्रॉल की त्रफ दिखने रगे डीजल की इस सिस्टर में डीजल पेट्रोल महंगा होता है हर चीज महंगी हो जाती है यह वही भारति जन्ता पार्टी के लोग जो दिल्ली में बैठ करके पांच ट्रिलियंड डॉलर की इकॉनमी की बात कर रहे हैं वही हमारे मुझ्षवन्ती जी भी कह रहे थे एक चिलेंड डॉलर की इकॉनमी हो जाएगी जब इतनी बड़ा प्रदेश है इतनी बड़ी आवाली का प्रदेश है इसी चाई की बहतर सुधा तो मिलेगी ही विसुद पाई पेजल योजना से हर घर नल योजना भी यहां पर हम लोग हर परिवार तक पेजल की योजना पहुँचाने में मदद मिलेगी अब योजनाओं के लिए सिपारिस करने क्या हो सकता नहीं दिकास की योजना आपके गाँ और आपके घर तक आएगी हमें उसके लिए तयार रहना होगा और आपने पिछली बार भारती जंता पार्टी को तीनों विदायक्षिना जिता करके वेजे हैं भेजे थे ना सांसद्वी आपने वेजा मैं आपका विनंदन करता हूं इस वार फिर तयार हैं सभी लोग तयार हैं अच्छे लोग भेजेंगे चुनाजिता करके तो अच्छा कार्यवी होगा और नहीं तो विपक्त की सरकार होगी आप देख रहें अभी से उनके गड़ जोड कि लोगों से हो रहे हैं वही भारतियनता पार्टी के लोग जो दिल्ली में बैठ करके पांच ट्रिलियंड डॉलर की इकॉनमी की बात कर रहे थे वही हमारे मुझ्छ वंतिजी भी कह रहे थे एक ट्रि चीजें सफ्ती होती हैं नौजमानों के लिए इंवेश्मेंट के भाने नौकरी रोजगाल मिल जाते हैं इस सरकार ने नकेवल बावा साब इम्रा मेटिकल जी के सिद्धान को नहीं माना है वहीं डर्टर नावन और लोईया जी का जो सिद्धान था कि इनको हक और सम्मान म जी जी जाता है